धाड के बेगुसराई जिला सहीत अन्य सहरों में सुहाकिन महलाओं ने धूम धाम से बट सावित्री बर्त मनाया। बताया जाता है कि हिंदू धर्म में यू तो पती की लंबी उम्र के लिए कई बर्त रखे जाते हैं। लेकिन बट सावित्री के बर्त का अपना अलग ही महत्त्य है। जेट मास के बर्तों में बट आवश्या का बर्त बहुत प्रवावी माना जाता है। जिसमें सोभाग्यवती इस्तिरियां अपने पती की लंबी आयू इवं सभी पड़काड की सुख समिर्धियों की कामना करते हैं। इस दिन सभी सुहागन महलाएं बर्त रखती हैं और बट व्रिक्ष की पूजा करते हैं। माना जाता है कि बर्त व्रिक्ष के नीचे सावित्री ने अपने पती वर्त के प्रवाव से मिर्ध पड़े सत्यवान को पुना जीवित किया था। तभी से इस वर्त को बर्त सावित्री नाम से भी जाना जाता है। इसमें बट व्रिक्ष की सर्धा वक्ती के साथ पूजा की जाती है। महलाएं अपनी अखंड सौभाक एवं कल्यान के लिए यह बर्थ करती है। भारत की कुछ राजियों जैसे बिहार और उत्तर परदेश में इस बर्थ की काफी धूमधाम से मनाया जाता है। पुरानों में यह असपष्ट किया गया है कि बट में ब्रह्मा, विष्णू वा महेश दीनों का वास है। मान्यता अनुसार इस बर्थ को करने से पती की अकाल मिर्तियों टल जाती है। बट अर्थात बर्गत का ब्रिक्ष, आपकी हत्र की मननत को पूरी करने की चमता रखता है। पीपल और बट ब्रिक्ष की पडिकर्मा का विधान है, इनकी पूजा के भी कई कारण है। आध्यात्मिक जिश्टी से देखे तो बट ब्रिक्ष दिरगाय। वा अमर्रत के बोध के भी नाते सुईकार किया जाता है। धार्मिक मान्यता है कि बट ब्रिक्ष की पूजा लंबी आयू, सुख समेर्दी और अखंड सोभाग देने के लिए साथ ही हर तरह के कलह और संताप मिटाने वाली होती है। बेगुस्राई टूडे के लिए स्याम सुन्दर की रिपोर्ट